नमस्कार, महान दिशक स्कूल सिक्षा विजय किरण आनन जी का एक आदे 16 मई दो हजार तेईस को आया था, जिसमें 1 सेप्तमबर से 15 सेप्तमबर दो हजार तेईस तक स्वच्छता पखवाडा मनाय जाने के संदर्व में 15 दिनों का कारिकरम प्रत दिवस अलग अलग निर्ध किया गया था, जिसमें 3 सेप्तमबर रवीवार, 6 सेप्तमबर चहलूम, 7 सेप्तमबर जैनमाष्टी में तथा 10 सेप्तमबर रवीवार के दिन छुट्टी होने के बावजूद सवचता पखवाडा है तो दिनवार कारिकरम निर्धारित था, सिक्षकों को लगने लगा यह तो ताना साही जैसा आदेश हैं क्योंकि पूरू में 29 जुलाई 13 अगस्त को छुट्टी थी फिर भी निधारित कारिकरम के अंसार विद्याले खुला फिर 23 अगस्त को सामसाव पांच बजे भी विद्याले खोला गया स्वच्छता पखवाड़ा वाला आदेश आने के बाद अख़बारों में भी विभिन हेडलाईनों के साथ निकलने लगा बेसिक शिक्छा विभाग को सिक्छकों के इन समस्याओं का अभास हुआ तो उन्होंने स्वच्छता पखवाड़े वाले आदेश में आन्सीक संसोधन किया जिसमें लिखा गया सुच्छ है कि भारस सरकार द्वारा उक्ता अनुसाद निर्धारित इथियों के मध्य यदि पूरु से कोई सारवजनिक आवकास घोसित है तो उस दिन की निर्धारित गदविधी उसकी आगामी कारे दिवस है तो कारिकरम गदविधी के साथ पूर्ण की जाएगी अब यह साफ हो गया है कि विभाग ने समस्याओं को समस्ते हुए स्वच्छता पकवाड़े के कारिकरम में जिस दिन आवकास है उस दिन विद्याले बंद ही रहेंगे उस दिन के कारिकरम अगले दिन कराए जाएंगे यह थी बेसिक सिच्छा विभाग की एक खबर की खबर फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा